हाय, मैं Prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में दो आईपीओ का कंपैरिजन करने जा रहे हैं। यहाँ पे हम कंपैरिजन कर रहे हैं CAMPUS IPO और RAINBOW IPO का। इन दोनों आईपीओ कंपैरिजन यहाँ पे हम क्यों कर रहे हैं, आपके मन में ये डाउट आ रहा होगा, इसलिए हम कंपेयर कर रहे हैं क्योंकि ये दोनों आईपीओ आपको लगभग ऑलमोस्ट एक ही टाइम पे ओपन हो रहा है। CAMPUS IPO आपका 26 अप्रैल को ओपन हो रहा है, जबकि RAINBOW IPO आपको उसके नेक्स्ट डे 27 अप्रैल को ओपन होने जा रहा है। और 27 और 28 अप्रैल इन दोनों डेट को ये आईपीओ एक साथ मार्केट में ओपन होगा। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों के पास काफ़ी कम पैसा होता है और वो दोनों में से किसी एक आईपीओ को ही अप्लाई कर सकते हैं। तो आप इन दोनों में से किसी एक आईपीओ का अगर आप अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हैं तो वो कौन सा आईपीओ होगा, कैंपस होगा या फिर रेनबो होगा। तो चलिए देखते हैं कि दोनों आईपीओ में से कौन सा बेहतर है। अगर दोनों में से किसी एक में हमें अप्लाई करना है तो वो कौन सा आईपीओ होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम CAMPUS IPO और RAINBOW IPO इन दोनों आईपीओ के ओवरव्यू के ऊपर बात करेंगे। फिर हम इसके फाइनेंशियल्स वैल्यूएशंस के ऊपर बात करेंगे, देखेंगे कि कौन सा आईपीओ सस्ता है और कौन सा आईपीओ महंगा है। फिर हम इसके पीयर्स से भी कंपैरिजन करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि कौन आईपीओ हमें ज़्यादा लिस्टिंग गेंस देता हुआ दिख सकता है। तो सारे पॉइंट के ऊपर हम एक एक करके बात करेंगे, फिर हम फाइनल कंक्लूजन पे आएंगे कि दोनों में से कौन सा बेहतर है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम RAINBOW MEDICARE IPO के ओवरव्यू को देख लेते हैं, उसके बाद हम CAMPUS IPO के ओवरव्यू को भी देखेंगे। तो सबसे पहले अगर हम RAINBOW IPO के ऊपर बात करें, इसका पूरा नाम है RAINBOW CHILDREN MEDICARE HOSPITAL और इसके पास मल्टीपल हॉस्पिटल है, सिर्फ एक हॉस्पिटल नहीं है। अगर यहाँ पे बात करें, इसके पास टोटल हॉस्पिटल चेन है और इसमें टोटल 14 हॉस्पिटल है और 3 क्लिनिक्स भी इंक्लूडेड है, जिसका प्रेजेंस आपका 6 सिटीज़ में है। अगर हम यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ बेड की बात करें तो इसके पास टोटल नंबर ऑफ 1500 बेड है। अगर हम इससे पीयर्स से कंपेरिजन करें, यानी इसके कंपटीटर से कंपेरिजन करें, तो इसके पास हाईएस्ट नंबर ऑफ बेड है, यानी सबसे ज़्यादा बेड आपका RAINBOW CHILDREN MEDICARE HOSPITAL के पास ही है, जिसके कारण से ये अपने प्रॉफिट को कंसिस्टेंटली मैनेज कर पा रहा है और अच्छे खासे प्रॉफिट ये मैनेज कर पा रहा है। वहीं अगर हम यहाँ पे CAMPUS IPO के ऊपर बात करें तो ये आईपीओ आपका टोटली डिफरेंट सेक्टर का है। ये आईपीओ आपको एक्टिव वेयर फील्ड का है, जिसमें ये आपका different types of shoes manufacture करता है। अगर हम यहाँ पे इसके वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट की बात करें तो ये आपका रनिंग शूज बनाता है, वॉकिंग शूज बनाता है, कैजुअल शूज बनाता है, फ्लटर्स, स्लीपर्स, फ्लिप फ्लॉप, बहुत सारे प्रोडक्ट इस टाइप के वो मैन्युफैक्चर करता है। और इसने भी 2021 में एक अचीवमेंट हासिल किया था, specially in sports and athleisure footwear segments में इसने सबसे ज़्यादा सेल्स किया था। 2021 में ये आपका नंबर 1 सेल्स करने वाला ब्रांड बन गया था इंडिया का।
अगर हम इसके मार्केट शेयर की बात करें तो 2020 में इसका जो मार्केट शेयर था वो था आपका 15 परसेंट करीब, यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो कि 2021 में इंक्रीज होके हो गया है 17 परसेंट। यानी लास्ट वन फाइनेंशियल ईयर में इसने अपने मार्केट शेयर को 2 परसेंट इंक्रीज कर दिया, जबकि इस फील्ड में इसको इंटरनेशनल ब्रांड प्यूमा और एडिडास से भी बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिल रहा है। उसके बावजूद भी ये अपने मार्केट शेयर को इंक्रीज कर रहा है, ये इसके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव बात है। तो आपने देखा कि दोनों आईपीओ अलग-अलग सेक्टर से डिपेंड करता है, टोटली अलग-अलग सेक्टर, इसलिए यहाँ पे फेयर कंपैरिजन तो नहीं हो पाएगा, फिर भी जितना हो सकता है हम उस लिहाज से कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दोनों आईपीओ के इंडस्ट्री ओवरव्यू के ऊपर बात करना चाहेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि हॉस्पिटल इंडस्ट्री का ग्रोथ कैसा दिख रहा है और उसके बाद हम इसका जो फुटवेयर इंडस्ट्री है उसके ऊपर भी बात करेंगे कि फुटवेयर इंडस्ट्री का जो ग्रोथ है आने वाले टाइम में कैसा रहने वाला है। इससे भी हमें आइडिया मिल जाएगा कि कौन सा इंडस्ट्री का ओवरव्यू बेहतर है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम हॉस्पिटल इंडस्ट्री के ऊपर बात करना चाहेंगे। तो अगर आप हॉस्पिटल इंडस्ट्री के ऊपर बात करें तो इसका जो टोटल मार्केट साइज है वो 4270 बिलियन करीब मार्केट साइज है और आफ्टर कोविड इसका मार्केट साइज रैपिडली इंक्रीज किया है। और ये आपका लास्ट फोर फाइनेंशियल यानी फ्रॉम फाइनेंशियल ईयर 2016 टू 2020 ये आपका लगभग 13% सी ए जी आर के साथ ग्रो किया है, जो कि अच्छा पेस माना जाता है ग्रोथ का। उसके बाद अगर हम यहाँ पे मैटरनिटी मार्केट की बात करें जिसमें ये हॉस्पिटल स्पेशलाइजेशन रखे हुए हैं, वो आपका 2016 से 2020 में थोड़ा सा कम यानी लगभग 7 टू 8 परसेंट के सी ए जी आर के साथ ग्रो किया है। लेकिन यहाँ पे उम्मीद है कि एफ वाई ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी सिक्स में यानी आने वाले चार साल में इसका जो ग्रोथ होगा वो 11 टू 12 परसेंट सी ए जी आर के साथ इसका ग्रोथ हो सकता है। दूसरा, ये हॉस्पिटल का जो एक और स्पेशलाइजेशन है वो है आपका पेडियाट्रिक फील्ड में। अगर हम पेडियाट्रिक मार्केट की बात करें तो ये मार्केट काफ़ी तेज़ी से ग्रो करता हुआ दिख रहा है और ये आप मार्केट आपका 14 परसेंट सी ए जी आर के साथ ग्रो किया था एफ वाई सिक्सटीन से लेके एफ वाई ट्वेंटी, यानी लास्ट फोर फाइनेंशियल ईयर में इसने 14 परसेंट सी ए जी आर के साथ ग्रो किया था और आने वाले टाइम में हम इसको भी 14 परसेंट सी ए जी आर के साथ ग्रोथ करता हुआ देख सकते हैं। तो अगर हम इस हॉस्पिटल इंडस्ट्री की बात करें तो इसको हम एवरेज ले सकते हैं कि आपका 12 परसेंट के सी ए जी आर के साथ next four to five financial years में ग्रो करता हुआ दिख सकता है। वहीं अब हम यहाँ पे आते हैं और फुटवेयर इंडस्ट्री के ओवरव्यू को देखते हैं। अगर आप फुटवेयर इंडस्ट्री के ओवरव्यू को देखें तो ये आपका 21.5% के सी ए जी आर के साथ ग्रो करता हुआ दिख सकता है एफ वाई ट्वेंटी वन से लेके एफ वाई ट्वेंटी फाइव में, यानी नेक्स्ट फोर फाइनेंशियल ईयर ये आपका लगभग 21 परसेंट सी ए जी आर के साथ ग्रो करता हुआ दिख सकता है। जबकि हमने हॉस्पिटल इंडस्ट्री का ओवरव्यू देखा था, वहाँ पे 12 परसेंट सी ए जी आर के साथ वो ओवरऑल ग्रो करता हुआ दिख सकता है। तो इस लिहाज से जो फुटवेयर इंडस्ट्री का ग्रोथ है आने वाले टाइम में वो ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा ये भी आपको समझना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए, इंडिया जो है सेकेंड लार्जेस्ट फुटवेयर प्रोड्यूसर है ग्लोबली। सबसे पहला नंबर पे है चाइना, जिसका मार्केट शेयर है आपका 67 परसेंट के करीब, यानी पूरा का पूरा डोमिनेंस बना रखा है मार्केट में, और इंडिया का जो मार्केट शेयर है वो आपका है सिर्फ 13% के करीब। और ये जो 13% है ये आने वाले 4 से 5 साल में इंक्रीज होके ये आपका लगभग 25% के करीब जाता हुआ दिख सकता है, 20 से 25% करीब जाता हुआ दिख सकता है। इस लिहाज से इस इंडस्ट्री का जो सी ए जी आर ग्रोथ है वो हमें ज़्यादा दिख रहा है। इसी लिहाज से यहाँ पे बताया गया है कि फुटवेयर इंडस्ट्री इंडिया का 21% सी ए जी आर के साथ आने वाले टाइम में ग्रो करता हुआ दिख सकता है। तो इंडस्ट्री ओवरव्यू के ऊपर बात करें तो फुटवेयर इंडस्ट्री हमें थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है ग्रोथ वाइज। तो यहाँ पे हम दोनों आईपीओ कंपेरिजन करने जा रहे हैं, तो आईपीओ ऑब्जेक्टिव के ऊपर भी हमें फोकस करना पड़ेगा। आईपीओ ऑब्जेक्टिव भी हमें बताता है कि कंपनी आईपीओ क्यों लाने के लिए जा रहा है, और ये भी थोड़ा बहुत हमें क्लैरिटी प्रोवाइड करेगा कि दोनों में से कौन सा आईपीओ बेहतर है। सबसे पहले यहाँ पे अगर हम रेनबो हॉस्पिटल के आईपीओ ऑब्जेक्टिव के ऊपर बात करें तो इसका जो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पर्पस है कि वो एनसीडी यानी नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर इशू किया था और उसको वो रिडीम करेगा, उसमें वो आईपीओ से जो पैसा आएगा उसका इस्तेमाल करेगा। दूसरा पॉइंट, ये आपका न्यू हॉस्पिटल भी सेटअप करने जा रहा, उसमें भी जो कैपिटल एक्सपेंडिचर आएगा आईपीओ से जो पैसा आएगा वहाँ पे खर्च किया जाएगा। और तीसरा जो पर्पस है वो जनरल कॉर्पोरेट पर्पस है। और यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि दोनों आईपीओ के ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बना रखा, अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो हमारे यूट्यूब चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां पे भी जाके आप दोनों आईपीओ का सेपरेट और डिटेल एनालिसिस देख सकते हैं। यहाँ पे हम दोनों आईपीओ का एक साथ एनालिसिस करें ताकि आपको दोनों में से बेहतर आईपीओ पिक करने में मदद मिले। अगर यहाँ पे हम CAMPUS IPO के ऑब्जेक्टिव के ऊपर बात करें तो इसमें पूरा का पूरा ओएफएस है, यानी ऑफर फॉर सेल रखा गया है। और जब आईपीओ पूरा का पूरा ओएफएस रहता है तो जनरली क्या रहता है, आईपीओ आपका कॉस्टली रहता है, आईपीओ एक्सपेंसिव रहता है, जो कि मैंने इसका जो वीडियो एनालिसिस किया था, सेपरेट वीडियो में एनालिसिस किया था, उसमें मैंने डिस्कस किया था ये पॉइंट, देख सकते हैं। आगे हम डिस्कस करेंगे कि दोनों में से कौन सा एक्सपेंसिव आईपीओ या फिर दोनों ही एक्सपेंसिव आईपीओ है। तो यहाँ पे हम CAMPUS IPO और RAINBOW IPO दोनों के पॉजिटिव्स के ऊपर बात करेंगे, फिर हम इसके निगेटिव्स के ऊपर बात करेंगे, फिर डायरेक्ट इसके फाइनेंशियल्स पे आएंगे। तो सबसे पहले अगर हम रेनबो हॉस्पिटल आईपीओ के पॉजिटिव्स के ऊपर बात करें तो, तो ये आपका मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है जिसके पास हॉस्पिटल चेन है, 14 हॉस्पिटल है और इसका 6 सिटीज़ में प्रेजेंस भी है। और ये आपका पेडियाट्रिक, मैटरनिटी और गायनकोलॉजी फील्ड में ये अपना लीडरशिप मेंटेन किए हुए या फिर मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है। दूसरा है कि इसका स्ट्रॉन्ग और कंसिस्टेंट फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड है, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इसका बेहतरीन है और इसका रेवेन्यू और प्रॉफिट वाइज भी अगर हम देखें तो फाइनेंशियल्स बेहतरीन है। जब हम इसके फाइनेंशियल्स पे आएंगे तो उसके ऊपर बात करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था इसके पास 14 हॉस्पिटल है और इसके अलावा 3 क्लिनिक भी है जिसका प्रेजेंस 6 सिटीज़ में और इसका प्रेजेंस स्पेशली आपका साउदर्न इंडिया में, ये साउदर्न इंडिया का one of the popular hospital है। और इसके पास काफ़ी एक्सपीरियंस मैनेजमेंट टीम भी है और ये हाई कैलिबर मेडिकल प्रोफेशनल को अपने पास रखे हुए है, उसको अट्रैक्ट भी करता और उसको अगर ज़रूरत पड़ी तो ट्रेन भी करता है। तो इस लिहाज से एक हॉस्पिटल का रेपुटेशन बना हुआ है जिसके पास हाई कैलिबर मेडिकल प्रोफेशनल्स इसके साथ जुड़े हुए हैं और वही हॉस्पिटल को एक अलग पहचान देता है।
वहीं अगर हम कैंपस के पॉजिटिव्स के ऊपर बात करें तो यहाँ पे ये आपका लार्जेस्ट स्पोर्ट्स और एथलीजर फूड ब्रांड है इंडिया का in terms of value and volume in financial 2021। मैंने आपको बोला भी था कि सेल्स के मामले में फाइनेंशियल 2021 में ये सबसे ज़्यादा सेल्स करने वाला ब्रांड बन गया है और इसका एक स्पेशल रिकॉग्निशन है और इसका सक्सेसफुल मार्केट स्ट्रेटजी है, जिसके कारण से ये अपने प्रॉफिट को अच्छे तरीके से मैनेज भी कर पा रहा। और मार्केट शेयर मैंने आपको बताया था 2020 में 15% था, जो कि सिर्फ एक साल में इसने अपना मार्केट शेयर 2% इंक्रीज कर लिया, जो कि काफ़ी इंप्रेसिव बात है, जबकि इसको इंटरनेशनल ब्रांड से बहुत ज़्यादा कंपटीशन भी देखने को मिल रहा था। वहीं अगर हम बात करें तो CAMPUS IPO के पास बहुत ज़्यादा फैशन अप्रोच है, बहुत ज़्यादा स्टाइल्स है, बहुत ज़्यादा कलर्स है, इस कारण से ये लोगों को अपने तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। और इसके पास मल्टी चैनल नेटवर्क है, जिसके जरिए इसका पैन इंडिया में प्रेजेंस है और ये अपने प्रोडक्ट को ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगहों पे सेल करती है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए भी सेल करती है और ऑफलाइन स्टोर्स के जरिए भी ये अपने प्रोडक्ट को सेल करती है। तो यहाँ पे हम CAMPUS IPO और रेनबो हॉस्पिटल आईपीओ के निगेटिव्स के ऊपर बात करना चाहते हैं। हमने अभी पॉजिटिव्स के ऊपर बात किया था, पॉजिटिव दोनों का शानदार था, पॉजिटिव में कोई भी कमी नहीं थी दोनों में से किसी का भी। लेकिन पॉजिटिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट निगेटिव होता है, क्योंकि अगर हम आईपीओ में अप्लाई करने जा रहे हैं तो हमें निगेटिव चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन पहले होना चाहिए, इसलिए यहाँ पे आपको नज़र बना के बैठे रहना। तो अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम रेनबो हॉस्पिटल्स के निगेटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे। सबसे पहला निगेटिव ये है कि इसका जो मोस्टली रेवेन्यू आता है वो सिर्फ दो जगहों से आता है, हैदराबाद और बेंगलुरु में जो इसका हॉस्पिटल है मोस्ट ऑफ द रेवेन्यू वहीं से आता है, larger portion of the revenue इसका इन्हीं दो हॉस्पिटल्स में से आता है। अब यहाँ पे निगेटिव क्या है, दोनों में से कोई एक हॉस्पिटल अगर बेहतर परफॉर्म नहीं किया तो ओवरऑल जो कंपनी का फाइनेंशियल्स या फिर रेवेन्यू होगा उसका इम्पैक्ट देखने को मिल जाएगा। इसका डिपेंडेंसी बस हैदराबाद और बेंगलुरु में जो हॉस्पिटल है उसी पे बेस्ड है, लेकिन अभी प्रेजेंट सिनेरियो में वो हॉस्पिटल अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। अगर हम दूसरे पॉइंट के ऊपर बात करें तो इसके पास large number of medical professional है, जिसके ऊपर जो हॉस्पिटल है बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है और वही एक हॉस्पिटल को अपना अलग रेपुटेशन देता है, जिसके कारण से मोस्टली जो पेशेंट होते हैं वो यहाँ पे ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। वहीं अगर हम बात करें तो इस सेक्टर में बहुत ज़्यादा कंपटीशन भी है और कंपटीशन के कारण इसका जो प्राइसिंग है उस पर भी इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है, ओवरऑल मार्जिन पे भी इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। इसलिए इस सेक्टर में आने वाले टाइम में और कंपटीशन इंक्रीज होता हुआ दिख सकता है। और इसका जो बिजनेस है वो सीजनली बिजनेस है, यानी थ्रू आउट द ईयर ये आपका बिजनेस नहीं कर पा रहा। ये मेन कंसर्न है इस हॉस्पिटल के लिए। मेनली अभी का जो टाइम है मार्च से मई के बीच में, उस टाइम पे इसके पास बहुत कम पेशेंट होते हैं, तो इस लिहाज से ये हॉस्पिटल आपका थ्रू आउट द सीजन काम नहीं करता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मैंने लास्ट पॉइंट दिया है कि इसका जो कुछ ग्रुप कंपनी है वो लॉस में है और लॉस एक साल से नहीं हो रहा, लास्ट थ्री फाइनेंस ईयर से लगातार वो नुकसान में है, तो उसका बर्डन इस पे देखने को मिल सकता है। तो ये सब चीज़ आपको नेगेटिव ध्यान में रखना है अगर आप रेनबो हॉस्पिटल्स के आईपीओ में अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हैं तो।
तो यहाँ पे अब हम CAMPus IPO के निगेटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे और यहाँ पे भी आपको ध्यान देना है। सबसे पहले जो फुटवेयर इंडस्ट्री रहता है उसको आरओसी मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है और इसका भी आरओसी देख सकते हैं कंटिन्यूसली डिक्रीज ही कर रहा है। आपका 38.38% था एफ वाई नाइनटीन में, एफ वाई ट्वेंटी में और डिक्रीज होके हो गया 30.7% और एफ वाई ट्वेंटी वन में ये और डिक्रीज होके रह गया सिर्फ 20.72%। देख सकते हैं आरओसी कंटिन्यूसली डिक्रीज ही कर रहा है, ये मेजर कॉज ऑफ कंसर्न है और आगे भी आपको इस पर नज़र बना के रखना पड़ेगा। और फुटवेयर इंडस्ट्री में भी बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, स्पेशली इंटरनेशनल ब्रांड जो कि मैंने आपको बताया प्यूमा और एडिडास से इसका बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिल रहा है। वहीं एज ऑन सितंबर 2021 कंपनी के पास जो टोटल बोरोइंग है वो है आपका 191.57 और आईपीओ से जो पैसा आ रहा वो कंपनी के पास नहीं जा रहा, जो लोग शेयर्स बेच रहे हैं उनके पास जाएगा। तो आपको यहाँ पे टोटल बोरोइंग्स पे भी ध्यान देना पड़ेगा कि टोटल बोरोइंग्स इसका किस तरह से आगे कंपनी मैनेज करती है। बाकी अगर हम नेक्स्ट निगेटिव ऊपर की बात करें तो इस फील्ड में जो कंपटीशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, जिस कारण से इसका जो प्राइसिंग है उसके ऊपर भी इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है और एज ए रिजल्ट इसका जो मार्जिन है वो थोड़ा सा इम्पैक्ट करता हुआ दिख सकता है। और इसका भी जो रेवेन्यू है वो सीजनली रेवेन्यू है, यानी मोस्टली जो इसका रेवेन्यू आता है वो विंटर सीजन के आसपास आता है, अगस्त से दिसंबर के मंथ में इसका मोस्टली रेवेन्यू आता है। यानी जो दोनों सेक्टर की कंपनी है इसका जो रेवेन्यू है वो सीजनली रेवेन्यू है, throughout the year revenue नहीं आता। ये चीज़ हमें इसके निगेटिव से पता चला, जिस पे ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब हम CAMPus IPO और रेनबो हॉस्पिटल आईपीओ के डिटेल्स के ऊपर बात करना चाहेंगे और यही रीजन है कि दोनों आईपीओ का यहाँ पे हम कंपेयर कर रहे हैं। सबसे पहले जो CAMPus IPO है ये आपको 26 अप्रैल को ओपन होगा और 28 अप्रैल को क्लोज हो जाएगा। जबकि अगर हम रेनबो हॉस्पिटल्स की बात करें तो ये आपका 27 अप्रैल को ओपन होगा और 29 अप्रैल को क्लोज हो जाएगा। यानी ये दोनों आईपीओ आपको 27 और 28 अप्रैल को ओपन रहेगा एक साथ। इसलिए जिनके पास अगर कम पैसा है तो दोनों में से किसी एक आईपीओ में ही अप्लाई कर सकते हैं और ये वीडियो देखने के बाद आपको क्लियर पता चल जाएगा कि दोनों में से किस आईपीओ को अप्लाई करना है। तो यहाँ पे टाइम आपको थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है क्योंकि यहाँ पे हम डिटेल एनालिसिस करें और सारा कुछ आपको पॉइंट बाय पॉइंट बता रहे हैं जो कि आपको जानकारी होना चाहिए। अगर आप सिर्फ पाँच मिनट में चाहते हैं कि दोनों आईपीओ को देख के डिसीजन ले ले तो फिर आपका पेटीएम वाला हाल हो सकता है, उससे आपको बचना है और आईपीओ का एनालिसिस में आपको टाइम देना, तभी आप सही से एनालाइज कर पाएंगे कि दोनों में से कौन सा बेहतर है और किस आईपीओ के साथ जाना चाहिए। और एनालाइज करके अगर आप करेंगे तो आपको अपना रिस्क पता होगा और वो चीज़ आपको पता होना चाहिए। बाकी डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, वो आप हमारे वेबसाइट पे भी विजिट करके देख सकते हैं, Equity2Commodity डॉट इन पे विजिट करके भी आप ये सारा डिटेल्स देख सकते हैं। और इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो भी बना रखा है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे भी आप ये सारा डिटेल्स देख सकते हैं। तो हम आगे चलते हैं और इसके हम फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करना चाहेंगे।
तो यहाँ पे अब हम CAMPUS IPO और RAINBOW IPO के फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करना जा रहे हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपेरिजन है दोनों के आईपीओ के बीच में। इससे आपको ये आइडिया मिल जाएगा कि दोनों का फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कैसा है, जो कि आपको अभी देखना है और कंपनी का लिस्ट होने के बाद भी आपको देखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम रेनबो हॉस्पिटल्स आईपीओ के फाइनेंशियल्स को देखना चाहेंगे। अगर आप यहाँ पे देखें तो एफ वाई नाइनटीन ट्वेंटी दोनों साल इसके लिए बेहतरीन रहा था और एफ वाई ट्वेंटी वन में इसका जो टोटल रेवेन्यू, टोटल एसेट्स और पैट जो था वो थोड़ा सा डिक्रीज होता हुआ दिखा, यानी एफ वाई ट्वेंटी वन इसके लिए उतना बेहतरीन नहीं रहा था। लेकिन first nine month of F Y twenty two के डेटा को देखा तो ये आपका ज़बरदस्त रिकवरी दिखाया। आप देख सकते हैं टोटल रेवेन्यू में भी हमें ज़बरदस्त रिकवरी देखने को मिला है, टोटल एसेट भी अच्छा खासा जंप किया और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का क्या कहना, ये मल्टीपल टाइम्स आपको जंप करता हुआ दिखा है सिर्फ first nine month of F Y twenty two. और मार्जिन भी देख सकते हैं छः परसेंट से डायरेक्ट जंप लगाया सिक्सटीन परसेंट के करीब, जो कि ये काफ़ी बेहतरीन मार्जिन है। यानी एफ वाई ट्वेंटी वन में ये थोड़ा सा कमज़ोर जरूर हुआ था, जिसका इंपैक्ट सारे कंपनी पे देखने को मिला था, लेकिन रिकवरी दिखाता है कि इसका फाइनेंशियल्स कितना स्ट्रांग है। और मैंने आपको इसके पॉजिटिव में ही बोला था कि इसका फाइनेंशियल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, जो कि डेटा से आपको रिफ्लेक्ट होता हुआ यहाँ पे क्लियर कट आपको दिख रहा होगा। जबकि यहाँ पे अगर हम CAMPUS IPO के फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करें तो यहाँ पे भी देख सकते हैं एफ वाई नाइनटीन और ट्वेंटी में ये कंपनी ने काफ़ी बेहतर परफॉर्म किया था और एफ वाई ट्वेंटी वन इसके लिए भी उतना बेहतरीन नहीं रहा था। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी देख सकते हैं, ये भी आपका लगभग मल्टीपल टाइम्स डिक्रीज किया था। मार्जिन तो 3.8% के करीब रह गया था। लेकिन अगर हम यहाँ पे first half of F Y twenty two की बात करें तो रेवेन्यू आपको थोड़ा सा इंप्रूव करता हुआ दिखा। अगर यही रेट से रेवेन्यू इंक्रीज किया तो ये आपको 800 करोड़ करीब इसका रेवेन्यू जा सकता है। टोटल एसेट भी शानदार रिकवरी दिखाया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी शानदार रिकवरी दिखाया। जितना एफ वाई ट्वेंटी वन में था वो first half of F Y twenty two में ही उससे ज़्यादा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया और मार्जिन में भी हमें अच्छा खासा उछाल देखने को मिला। लेकिन अगर आप रेनबो से कंपेयर करें तो रेनबो का फाइनेंशियल्स हमें इससे ज़्यादा स्ट्रांग लग रहा है, कैंपस का फाइनेंशियल्स रेनबो के सामने में थोड़ा सा कमज़ोर लग रहा है। दोनों का सेक्टर अलग-अलग है, इसलिए हमें एग्जैक्ट कंपेरिजन तो नहीं पता चलेगा, लेकिन अगर हम दोनों के फाइनेंशियल्स को ओवरव्यू को देखें तो थोड़ा सा रेनबो का यहाँ पे हमें अपर हैंड मिलता हुआ दिख रहा है, थोड़ा सा फाइनेंशियल्स उसका बेहतर हम, हमें दिख रहा है। तो यहाँ पे अब हम दोनों आईपीओ के मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर बात करने जा रहे हैं, वो है आपका वैल्यूएशंस। ये आपका CAMPUS IPO का वैल्यूएशंस और वो है आपका रेनबो हॉस्पिटल्स का वैल्यूएशन। चलिए अब हम वैल्यूएशंस को देखते हैं, देखते हैं कौन सा आईपीओ सस्ता है और कौन सा आईपीओ महंगा है। अगर दोनों महंगा है तो कौन सा ज़्यादा महंगा है उसके ऊपर भी हम यहाँ पे बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम रेनबो हॉस्पिटल्स आईपीओ के वैल्यूएशंस को देख लेते हैं। अगर हम इसके अर्निंग पर शेयर्स की बात करें तो अर्निंग पर शेयर्स 4.25 है, जो कि बिलो एवरेज है, बहुत कम दिख रहा है। पी रेशियो की बात करें, पी रेशियो 121 से लेके 127 करीब है, यानी ये आईपीओ बहुत महंगा लग रहा है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव आईपीओ लग रहा है, क्योंकि पी की बात करें इस सेक्टर का जो पी है उससे बहुत ज़्यादा है और इस सेक्टर का जो दिग्गज कंपनी है, फोर्टिस हो गया, मैक्स हॉस्पिटल हो गया, अपोलो हो गया, उससे भी इसका जो पी है वो बहुत ज़्यादा, यानी वैल्यूएशन वाइज उससे भी ऊपर रखा गया है। वहीं रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी काफ़ी कम है, यानी इसका जो पीयर्स है उससे बहुत कम है रिटर्न ऑन नेटवर्थ और अर्निंग पर शेयर्स।
आरओसी की बात करें तो आरओसी टेन से ऊपर है, चलिए एक ठीक ठाक हम कंसिडर कर सकते हैं। ई बीटा अभी अपडेट नहीं हुआ, जैसे अपडेट होगा आप हमारे वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो आपका जीरो पॉइंट वन वन, यानी ऑलमोस्ट ये आपका डेप्ट फ्री है। एनएवी की बात करें तो ये आपका 48.82 के करीब है और upper offer price to book value और एनएवी से कंपेयर करें तो ये आपका 11 टाइम्स के करीब हो रहा है। तो ये आईपीओ भी हमें ज़्यादा एक्सपेंसिव लग रहा है। वहीं अब हम CAMPUS IPO के वैल्यूएशंस को देखते हैं। अगर हम इसके अर्निंग पर शेयर्स की बात करें तो जीरो पॉइंट एट एट है, यानी उससे भी कम है, यानी अर्निंग पर शेयर्स इसका बहुत ज़्यादा खराब है। वहीं पीई की बात करें, पीई आपका 315 से लेकर 331 करीब है, यानी इसका जो पीई है वो आपका इसके कंपेरिजन करें तो बाटा के बराबर। बाकी रिलैक्सो और दूसरे कंपनी से कंपेयर करें तो उससे इसका पी बहुत ज़्यादा हमें दिख रहा है, यानी वैल्यूएशंस इसका रिलैक्सो से बहुत ज़्यादा, लगभग आपका तीन गुना वैल्यूएशन ज़्यादा है, तो उतना ज़्यादा भी वैल्यूएशंस इसका नहीं बनता, तो इस लिहाज से भी ये आईपीओ यहाँ पे हमें थोड़ा सा एक्सपेंसिव दिख रहा है। वहीं यहाँ पे अगर रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो ये आपका 8.60 करीब है, जो कि आप देख सकते हैं रेनबो हॉस्पिटल से कम है। आरओसी की बात करें तो आरओसी इसका बेहतरीन है, ई बीटा भी इसका थोड़ा बेहतरीन है। अगर हम यहाँ पे डेप्ट टू इक्विटी रेशियो की बात करें ये कम जरूर है, लेकिन रेनबो हॉस्पिटल से यहाँ पे ज़्यादा हमें दिख रहा है। वहीं अगर हम एनएवी की बात करें तो 10.29 एनएवी है और upper offer price to book value की बात करें तो वो हो रहा आपका लगभग 30 टाइम्स के करीब और वहाँ पे हो रहा 11 टाइम्स के करीब। यानी रेनबो हॉस्पिटल्स आईपीओ खुद महंगा है, लेकिन कैंपस का जो आईपीओ है वो उससे भी बहुत ज़्यादा महंगा दिख रहा है। यानी दोनों आईपीओ से अगर हम कंपेयर करें तो रेनबो आईपीओ थोड़ा सा हमें सस्ता दिख रहा है, जबकि CAMPUS IPO बहुत ही ज़्यादा महंगा है और महंगा बनता भी है क्योंकि ये आपका टोटल ओएफएस है और जो लोग अपना माल बेचते हैं वो कोशिश करते हैं कि जितना हायर प्राइस पे हो सके उतना हायर प्राइस पे बेचे, इसलिए यहाँ पे जो इसका वैल्यूएशन है बहुत ज़्यादा लग रहा है और इसका वैल्यूएशन ज़्यादा ही है, लेकिन उससे भी ज़्यादा आपका कैंपस का वैल्यूएशन है। तो वैल्यूएशंस वाइज और फाइनेंशियल वाइज देख लिया कि कौन यहाँ पे हमें बेहतर लग रहा है। अब हम देखते हैं कि ग्रे मार्केट में कौन से आईपीओ का कैसा डिमांड है, उसके बाद फिर हम फाइनल कंक्लूजन पाएंगे कि दोनों में से कौन सा बेहतर है और किस एक में जाना है तो वो कौन सा आईपीओ होना चाहिए। तो यहाँ पे आप दोनों आईपीओ के ग्रे मार्केट को देख सकते हैं, यानी ग्रे मार्केट में कैसा डिमांड है। सबसे पहले यहाँ पे अगर हम CAMPUS IPO के ग्रे मार्केट प्रीमियम के ऊपर बात करें तो इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम है सिक्सटी रुपीज़ पर शेयर्स और इसके अगर हम लॉट साइज़ की बात करें इसका लॉट साइज़ है आपका 51 का। तो ये यहाँ पे अगर हम सिक्सटी इंटू फिफ्टी वन करते हैं तो ये होता है लगभग आपका थ्री थाउजेंड के करीब, यानी CAMPUS IPO से हमें थ्री थाउजेंड के करीब लिस्टिंग गेंस मिलता हुआ दिख सकता है। इतने आप लिस्टिंग गेंस की उम्मीद कर सकते हैं। लेकिन आपको याद रखना ये आईपीओ बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है और आने वाले टाइम में ये जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो आपका इंक्रीज और डिक्रीज भी हो सकता है और ये आपका ट्रस्टेड डेटा भी नहीं है। तो ग्रे मार्केट प्रीमियम यहाँ पे आप देख सकते हैं डेली अपडेट होता है। डेली आप हमारे website Equity2Commodity dot in पर विजिट करके दोनों आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम चेक कर सकते हैं। वहीं अगर हम रेनबो हॉस्पिटल्स आईपीओ के ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम देख सकते हैं फिफ्टी रुपीज़ पे बना हुआ पिछले दो तीन दिनों से। इसका लॉट साइज है आपका ट्वेंटी सेवन का, तो कितना प्रॉफिट होगा Grey market premium into lot size, यानी यहाँ पे आपको 1300 के करीब प्रॉफिट मिल सकता है, जबकि CAMPUS IPO यहाँ पे मुझे कितने का प्रॉफिट दे रहा है, 3000 के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे आपने दोनों आईपीओ के ग्रे मार्केट प्राइस को देख लिया। RAINBOW IPO को आज की डेट के अकॉर्डिंग यानी 24 अप्रैल को यहाँ पे मुझे 1300 का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है, जबकि CAMPUS IPO से मुझे आज के डेट के अकॉर्डिंग 3000 का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है। अगर हम दोनों आईपीओ की बात करें तो रेनबो हॉस्पिटल्स का आईपीओ भी महंगा है, अपने पीयर से बहुत ज़्यादा महंगा है। फोर्टिस, मैक्स, अपोलो सबसे महंगा और उतना महंगा बनता नहीं है क्योंकि इसका प्रेजेंस सिर्फ साउदर्न इंडिया में और इसका मोस्टली रेवेन्यू सिर्फ दो हॉस्पिटल से आ रहा है। तो जो वैल्यूएशन डाला वो बहुत ज़्यादा महंगा है। लेकिन अगर हम कैंपस से कंपेयर करें तो कैंपस का भी वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा महंगा है, लेकिन ये कैंपस ज़्यादा पॉपुलर है और वो ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। लेकिन अगर हम सेगमेंट वाइज देखें तो हॉस्पिटल सेगमेंट का है और कोविड के बाद ये सेगमेंट तेज़ी से ग्रो किया है। और रेनबो हॉस्पिटल आईपीओ थोड़ा सा आपको कम महंगा दिख रहा है in comparison to campus IPO. तो यहाँ पे आपको GMP पे ज़्यादा फोकस नहीं करना है। अगर मुझे दोनों में से किसी एक आईपीओ में अप्लाई करना रहता तो यहाँ पे मैं रेनबो हॉस्पिटल के साथ जाता, क्योंकि ये थोड़ा सा हमें ज़्यादा सिक्योर दिख रहा। महंगा तो ये भी है लेकिन हमें ये ज़्यादा सिक्योर दिख रहा है in comparison to campus IPO. बाकी आपके सामने में सारा डिटेल्स है, आप अपने हिसाब से कंक्लूजन निकाल सकते हैं। और ये जो मेरा ओपिनियन था ये मेरा पर्सनल ओपिनियन था, जिसको आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो, नहीं तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हो, आप अपना ओपिनियन खुद से बना भी सकते हो। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के वीडियो हम आपके लिए और भी लाते रहेंगे, जिससे आपको इन्फॉर्मेशन या फिर डिसीजन लेने में हेल्प मिलेगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।